Hello everyone, welcome to my YouTube channel AM classes. Friends, आज हम आप लोगों के लिए फिर से लेके आए GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। ये सारे सवाल Previous year के हैं जो आप लोगों के आगामी किसी भी एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। फ्रेंड्स, संभावना है कि दिसंबर में जो बिहार पुलिस की एग्ज़ाम होगी उसके लिए भी ये सारे फ्रेंड्स बहुत, उसके लिए ये सारे सवाल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो को अंत तक देखें। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं, हमारा पहला प्रश्न है, पेट्रोलियम पदार्थों के उचित एवं पोषणीय मूल्यों के संदर्भ में स्थापित विशेषज्ञ समूह के अध्यक्ष थे। इनमें से बताना है ऑप्शन सीताराम येचुरी, भरत झुनझुनवाला, युद्धवीर रेड्डी, किरीट पारीख। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा किरीट पारीख। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी 1986 में। भारत की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा 1986 में की गई। अगला प्रश्न है हमारा, मिलेनियम विकास लक्ष्य में किसे शामिल नहीं किया गया? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा डी, दो अंकों वाली आर्थिक वृद्धि दर की प्राप्ति। दो अंकों अंकों वाली आर्थिक वृद्धि दर की प्राप्ति को मिलेनियम विकास लक्ष्य में शामिल नहीं किया गया। आइए देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पलाचिमारा जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था वह अवस्थित है। पलाचिमारा जो पर्यावरण की अपार क्षति के कारण चर्चा में था वह कहाँ अवस्थित है? कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में या केरल में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी, केरल में। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित तत्व समूहों में से कौन सा पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के लिए मूलतः उत्तरदायी था? इनमें से कौन सा तत्वों का जो समूह है जो पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी था? Hydrogen, oxygen, sodium, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, calcium, phosphorus, carbon, hydrogen या पोटेशियम। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा बी, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, इन तीनों तत्वों का समूह पृथ्वी पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के लिए मूलतः उत्तरदायी था। देखते हैं, बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, आपको बताना सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? शांत घाटी में, सुरमा घाटी में, कश्मीर में, फूलों की घाटी में। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा सर्वाधिक जैव विविधता शांत घाटी में पाई जाती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ उनसठ तक पाकिस्तान की राजधानी थी। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ तक पाकिस्तान की राजधानी कहाँ थी? इस्लामाबाद, कराची, लाहौर या हैदराबाद? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा कराची। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ तक पाकिस्तान की राजधानी कराची थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारत की जो कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान है वह कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चिकमंगलूर। भारत की कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान चिकमंगलूर में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेल्डिंग के लिए किस मिश्रण का उपयोग किया जाता है? आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम, कैल्शियम ऑक्साइड और आयरन, आयरन ऑक्साइड और क्लोरीन, कैल्शियम ऑक्साइड और एल्यूमिनियम। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा सी, वेल्डिंग के लिए आयरन ऑक्साइड और क्लोरीन का उपयोग किया जाता है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका के इतिहास में एकमात्र अनिर्वाचित राष्ट्रपति थे। संयुक्त राज्य अमेरिका के इतिहास में एकमात्र अनिर्वाचित कौन थे? मुनरो, निक्सन, फोर्ड या कार्टर? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा सी, फोर्ड। फोर्ड संयुक्त राज्य अमेरिका के इतिहास में फोर्ड जो है वो एक अनिर्वाचित राष्ट्रपति थे। बढ़ते हमारे अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, पटना हवाई अड्डे को किस नाम से जाना जाता है? आपको बताना है पटना हवाई अड्डे को और किस नाम से जाना जाता है? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, मौलाना अबुल कलाम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। पटना हवाई अड्डे को जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार में सर्वाधिक गति से प्रवाहित नदी कौन सी है? बिहार में जो सबसे अधिक गति से प्रवाहित नदी है, सबसे तेज जो बहती नदी है वह कौन सी है? गंडक, बागमती, बूढ़ी गंडक या महानंदा? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बिहार में सर्वाधिक गति से प्रवाहित नदी बूढ़ी गंडक है।
बढ़ते हमारे अगले प्रश्न की ओर। देखते हमारा अगला प्रश्न है, बिहार में उर्वरक उद्योग कहाँ अवस्थित है? फतुहा, मुंगेर, गया या बरौनी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, बिहार में उर्वरक उद्योग फतुहा में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस नदी को लखनदेई के नाम से भी जाना जाता है? इनमें से कौन सा नदी है जिसको लखनदेई के नाम से भी जाना जाता है? बागमती, महानंदा, कोसी या सरयू? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बागमती। बागमती नदी को लखनदेई नदी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, फरवरी दो हज़ार उन्नीस में निम्न में से किस स्थान पर इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस्ड वायरोलॉजी की स्थापना की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी, तिरुवनंतपुरम। फरवरी 2019 में तिरुवनंतपुरम में इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस्ड वायरोलॉजी की स्थापना की गई। आइए देखते हैं, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 में भारत ने किस देश के साथ मिलकर फरवरी 2019 में समुद्री प्रदूषण पहल की शुरुआत की? 2019 में जो है भारत ने कौन से देश के साथ मिलकर समुद्री प्रदूषण पहल की शुरुआत की? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बी, नॉर्वे। भारत ने नॉर्वे के साथ मिलकर 2019 में समुद्री प्रदूषण पहल की शुरुआत की। आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, अरुण प्रभा क्या है? आपको बताना है अरुण प्रभा क्या है। अरुणाचल प्रदेश का सूर्योदय दृश्य, अरुणाचल प्रदेश का प्रथम दूरदर्शन चैनल, मिस अरुणाचल प्रदेश 2019, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा बी, बी अरुण प्रभा अरुणाचल प्रदेश का प्रथम दूरदर्शन चैनल है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, उस्ताद रईस खां का संबंध किस क्षेत्र से है? आपको बताना है उस्ताद रईस खां का संबंध किस क्षेत्र से है? सितार वादन, तबला वादक या शहनाई वादक? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स उस्ताद रईस खां का संबंध सितार वादन से है। उस्ताद रईस खां का संबंध सितार वादन से है। तो फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। आप लोगों को कैसे लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए बताइएगा। वीडियो में कहीं भी किसी भी प्रकार की त्रुटि नजर आए तो उसे भी कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हम अगले दिन लेकर आएंगे आप लोगों के लिए फिर से 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।